हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से वेलकम करते हैं आज के हमारे इस फ्रेश वीडियो पे। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा HDFC flexi cap direct plan growth mutual fund के बारे में। इसमें हम देखेंगे कि जो HDFC flexi cap direct plan growth है, इसने पिछले एक साल, तीन साल, पाँच साल या फिर एनुअल रिटर्न क्या दिया है, आज के डेट में इसका एक एनएवी का प्राइस क्या है, ये कितने स्टार रेटिंग mutual fund है, इसमें मिनिमम एसआईपी अमाउंट आप क्या लगा सकते हैं और इसका फंड साइज क्या है। साथ ही साथ हम लोग देखेंगे HDFC flexi cap direct plan growth के अंदर कौन कौन सा स्टॉक लिस्टेड है और यदि हम अभी इसमें कुछ पैसा इन्वेस्टमेंट करते हैं तो अभी के मार्केट के हिसाब से आने वाले एक साल, तीन साल, पाँच साल के अंदर क्या रिटर्न देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले हम लोग पिछला इसका एक साल का रिटर्न की बात कर लेते हैं। तो एक साल में जो रिटर्न दिया है वो चौदह पॉइंट तीन जीरो परसेंट का रिटर्न दिया है एक साल के अंदर। तीन साल की बात कर लेते हैं तो तीन साल में जो रिटर्न है वो बत्तीस पॉइंट तीन एक परसेंट का रिटर्न है। पाँच साल की बात कर लेते हैं तो पाँच साल में सोलह पॉइंट नौ दो का नौ दो परसेंट का जो है रिटर्न है। अब एनुअल रिटर्न देखें तो पंद्रह पॉइंट चार एक परसेंट का एनुअल रिटर्न रेट है। अब हम लोग इसका एनएवी देखते हैं तो आज के डेट में इसका एक एनएवी का प्राइस है चौदह सौ तीन रुपया सत्ताईस पैसा। रेटिंग की बात कर लेते हैं तो ये four star rating mutual fund है। इसमें मिनिमम एसआईपी अमाउंट आप वन हंड्रेड लगा सकते हैं और इसका जो फंड साइज है वो है उनचालीस हज़ार सात सौ चौरानवे करोड़ का। अब हम लोग रिटर्न कैलकुलेटर देखते हैं। रिटर्न कैलकुलेटर में देखेंगे यदि आप मंथली कुछ एसआईपी कर रहे हैं तो आने वाले एक साल, तीन साल, पाँच साल में क्या रिटर्न देखने को मिलेगा। तो मैं मान के चल रहा हूं कि आप यदि इस mutual fund के अंदर पाँच हज़ार रुपया पर मंथ एसआईपी कर रहे हैं तो एक साल में जो आपका पैसा जमा होगा वो जमा होगा साठ हज़ार रुपया, आपको मिलेगा चौंसठ हज़ार चार सौ तैंतालीस रुपया। तीन साल की बात कर लेते हैं तो तीन साल में जो आपका पैसा जमा होगा वो जमा होगा एक लाख अस्सी हज़ार रुपया, आपको मिलेगा दो लाख छत्तीस हज़ार तीन सौ तीन रुपया। पाँच साल की बात कर लेते हैं तो पाँच साल में आपका पैसा जमा होगा तीन लाख रुपया, आपको मिलेगा पाँच लाख सात सौ छियानवे रुपया। अब हम लोग देखते हैं इसके अंदर स्टॉक लिस्टेड, तो इसके अंदर जो टोटल स्टॉक लिस्टेड है वो 42 स्टॉक लिस्टेड है, जिसमें से हम लोग टॉप टेन पे बात कर लेते हैं। तो टॉप टेन में पहला नाम आता है ICICI bank limited, HDFC bank limited, NTPC limited, State Bank of India, HCL technology, Bharti Airtel limited, Cipla limited, SBI life insurance company limited, Hindustan aeronautic limited, Mahindra and Mahindra limited. तो ये टोटल टॉप टेन स्टॉक इसके अंदर लिस्टेड है। हम लोग रिटर्न एंड रैंकिंग की बात कर लेते हैं तो एक साल में जो फंड रिटर्न है वो चौदह पॉइंट तीन का है, तीन साल में बत्तीस पॉइंट तीन का है, पाँच साल में सोलह पॉइंट नौ का है और एनुअल देखा जाए तो पंद्रह पॉइंट चार का है। वहीं पे कैटेगरी एवरेज में देखें तो एक साल में दस पॉइंट चार का है, तीन साल में बीस पॉइंट तीन का है, पाँच साल में चौदह पॉइंट एक का है। रिटर्न रैंक की कैटेगरी पे देखें तो एक साल में यह चौदहवें नंबर पे रैंक करता है, तीन साल में यह दूसरे नंबर पे रैंक करता है और पाँच साल में यह दसवें नंबर पे रैंक करता है।
अब इसी के आसपास यदि हम सिमिलर फंड्स देखें तो कौन कौन सा है इसके आसपास सिमिलर फंड्स वो देखते हैं। तो वो है J M flexi cap fund direct plan growth, Franklin India flexi cap fund direct growth, Parag Parikh flexi cap fund direct growth, Canara Robeco flexi cap fund direct growth. तो इतना इसके आसपास सिमिलर फंड्स है। अब हम लोग इसकी expensive ratio exit load and tax की बात कर लेते हैं तो इसका जो एक्सपेंसिव रेशियो है वो है 0.94% का। एग्जिट लोड की बात कर लेते हैं, यदि आप एक साल के अंदर अपना जमा हुआ पैसा यदि इसमें रिडीम कर लेते हैं तो 1% का एग्जिट लोड आपको देना पड़ेगा। स्टम्प ड्यूटी की बात कर लेते हैं तो स्टम्प ड्यूटी जो है वो 0.005% है। तो आज इस वीडियो के अंदर मैंने आपके साथ डिस्कस किया HDFC flexi cap direct plan growth के बारे में। फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट को इस तरीके का वीडियो की अच्छी जानकारी को लेकर के।